Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे कथ्येतर गद्य विधाएं, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे आत्मकथा। आत्मकथा को हम आत्मचरित भी कहते हैं, ठीक है, और अंग्रेजी में कहें तो ऑटोबायोग्राफी, ठीक। तो देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है, ध्यान से सुनना। सन 1641 ईस्वी में, कब? सन 1641 ईस्वी में बनारसी दास जैन ने, कब की बात हो रही है? 1641, यानी 17वीं शताब्दी, ठीक। तो तब बनारसी दास जैन ने ब्रज भाषा पद्य में, किसमें? ब्रज भाषा पद्य में अर्धकथानक, अर्धकथानक की रचना की, जिसे हिंदी का प्रथम प्राचीनतम आत्मकथा माना जाता है, जिसे हिंदी की प्रथम प्राचीनतम आत्मकथा माना जाता है। किसे? बनारसी दान, बनारसी दास जैन कृत अर्धकथानक को। कहीं कहीं दोस्तों अर्धकथा नाम भी देखने को मिलता है, तो दोनों ही नाम आप ध्यान रखेंगे। इसका समय है सन 1641, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला बिंदु है, ध्यान दें, सन 1941 में, इससे पहले कौन सा था? 1641, अब क्या है? 1941, ठीक है, तो ध्यान दें, यानी 20वीं शताब्दी चल रही है अब, तब थी 17वीं शताब्दी, ठीक है। तो गौर करें, सन 1941 ईस्वी में बाबू श्याम सुंदर दास कृत, ध्यान से सुने, बाबू श्याम सुंदर दास कृत मेरी आत्म कहानी, क्या नाम है? मेरी आत्म कहानी, ठीक है। इसे हिंदी की प्रथम प्रसिद्ध आत्मकथा माना जाता है, ठीक है। तो पहली कौन सी थी? 1641 में आई, किसकी? अर्धकथानक बनारसी दास जैन की। दूसरी है सन 1941 ईस्वी में बाबू श्याम सुंदर दास की आत्मकथा, कौन सी? मेरी आत्मकहानी, जिसे हिंदी की प्रथम प्रसिद्ध आत्मकथा माना जाता है। दोस्तों, आप जब भी ये प्रश्न आए तब ऑप्शन देखेंगे, अगर ऑप्शन में बनारसी दास जैन या फिर उनकी रचना है तो आप पहले सबसे पहला आंसर उसको टिक करेंगे। अगर वो ऑप्शन में नहीं है तब आप प्रायोरिटी देंगे बाबू श्याम सुंदर दास की आत्मकथा को, यानी मेरी आत्मकहानी को, ठीक है। तो ध्यान रखें इस बात को भी।
गौर करेंगे दोस्तों, प्रारंभ से लेकर सन 1950 ईस्वी तक, कब से बात हो रही है? प्रारंभ से लेकर सन 1950 ईस्वी तक, ठीक है, प्रकाशित हिंदी के महत्वपूर्ण आत्मकथा, हिंदी की महत्वपूर्ण आत्मकथा निम्नलिखित हैं। तो चलिए देखते हैं सन प्रारंभ से लेकर सन 1950 ईस्वी तक की हिंदी की महत्वपूर्ण आत्मकथाएं। तो ध्यान देंगे दोस्तों। सबसे पहले हैं सत्यानंद अग्निहोत्री। इनसे पहले हम पढ़ चुके हैं बनारसी दास जैन की आत्मकथा अर्ध कथानक को, ठीक है, उसका समय था 1641। फिर हमने पढ़ी बाबू श्याम सुंदर दास जी की आत्मकथा मेरी आत्मकहानी, जिसका समय था 1941, ठीक है। दोनों को हिंदी की पहली आत्मकथाएं माना गया है। फर्स्ट प्रायोरिटी आप देंगे बनारसी दास जैन कृत अर्ध कथानक को, ठीक है, तो ध्यान रखें। अब बात करते हैं सत्यानंद अग्निहोत्री जी की। इनकी आत्मकथा है या फिर आत्मचरित है, ठीक है, आत्मकथा या फिर आत्मचरित, दोनों में से कुछ भी लिखा आ सकता है आपके प्रश्न पत्र में, तो कंफ्यूज ना हो, चीजों को समझें, ठीक। इनकी आत्मकथा है मुझमें देव जीवन का विकास, मुझमें देव जीवन का विकास, कब आई? 1910 ईस्वी में। अच्छा, एक बात और बता दूं, इनकी आत्मकथाओं को लेकर अलग-अलग समय अलग-अलग किताबों में मिला है, ठीक है। तो आप जो मेरे वीडियो देख रहे हैं, इन्हें देखने के बाद आप अपनी पुस्तकों को भी जरूर देखें, ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखना इस बात को, ठीक। तो हमने पढ़ा सत्यानंद अग्निहोत्री, इंपॉर्टेंट है इनकी आत्मकथा, पूछी गई है, मुझमें देव जीवन का विकास, कब आई? 1910 ईस्वी में, ध्यान रखेंगे। फिर है स्वामी दयानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है, इनकी स्वरचित, इनकी स्वरचित आत्मकथा है कौन सी? जीवन चरित, जीवन चरित्र, कब आई? 1917 ईस्वी में। तो स्वामी दयानंद जी की स्वरचित आत्मकथा है जीवन चरित्र, इसका समय है 1917 ईस्वी, ध्यान रखेंगे। गौर करेंगे दोस्तों, अगले आत्मकहानीकार हैं कौन? भाई परमानंद, भाई परमानंद दास, ठीक है। इनकी आत्मकथा है आप बीती, आप बीती, कब आई? 1921 ईस्वी में। किसकी है? भाई परमानंद दास की, ठीक है, आप बीती आत्मकथा 1921। फिर है रामविलास शुक्ल, रामविलास शुक्ल है दोस्तों, शर्मा नहीं है, इस बात को ध्यान रखें। इनकी आत्मकथा है मैं क्रांतिकारी कैसे बना, मैं क्रांतिकारी कैसे बना, ये आई 1933 ईस्वी में। किसकी आत्मकथा है? रामविलास शुक्ल जी की, ध्यान रखेंगे।
अगले हैं भवानी दयाल सन्यासी। भवानी दयाल सन्यासी, इनकी आत्मकथा है प्रवासी की कहानी। प्रवासी की कहानी कब आई? उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। समय याद रखें, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में। ठीक है, किसकी आत्मकथा है? भवानी दयाल सन्यासी जी की। नाम है प्रवासी की कहानी, ध्यान रखें। फिर है डॉक्टर श्याम सुंदर दास। ठीक है, डॉक्टर श्याम सुंदर दास इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मेरी आत्म कहानी, जिसके बारे में हमने वीडियो के शुरुआत में पढ़ा। ठीक, तो डॉक्टर श्याम सुंदर दास कहो या फिर बाबू श्याम सुंदर दास कहो, दोनों व्यक्ति एक ही हैं। इनकी आत्मकथा है मेरी आत्म कहानी। कब आई दोस्तों? 1941 ईस्वी में। 1941 ईस्वी में। ठीक है, मेरी आत्म कहानी, जिसे हिंदी की पहली प्रसिद्ध आत्म कथा भी माना गया है। ठीक है, ये बात भी ध्यान रखें। इसके बाद है राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन जी की आत्मकथा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मेरी जीवन यात्रा। मेरी जीवन यात्रा, ये बहुत ही घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। ठीक है, घूमते रहते थे, तो ध्यान रखें राहुल सांकृत्यायन जी, इनकी है मेरी जीवन यात्रा आत्मकथा। कब आई? 1948 ईस्वी में। 1948 ईस्वी में, ध्यान रखें। फिर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि हमारे राष्ट्रपति भी रह चुके हैं प्रथम। ठीक, तो ध्यान दें, इनकी आत्मकथा नाम से ही आत्मकथा है। क्या है? आत्मकथा। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कब आई? उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, जिस वर्ष हम लोग आजाद हुए उस वर्ष। ठीक है, ध्यान रखें। अगले हैं वियोगी हरि। ठीक है, वियोगी हरि जी, इनकी आत्मकथा है मेरा जीवन प्रभा। मेरा जीवन प्रवाह इंपॉर्टेंट है, 1948 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है मेरा जीवन प्रवाह। किसकी आत्मकथा है? वियोगी हरि जी की। ठीक, इसके बाद है हरिभाऊ उपाध्याय। इनके बाद आते हैं हरु हरिभाऊ उपाध्याय, इनकी आत्मकथा है साधना के पथ पर। साधना के पथ पर, ये कब आई? 1946 ईस्वी में। 1946 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है साधना के पथ पर। ठीक है, किसकी है? हरिभाऊ उपाध्याय जी की।
अगली आत्मकथा है, ध्यान दें, निज वृतांत। निज वृतांत किसकी है? अंबिका दत्त व्यास की। अंबिका दत्त व्यास की आत्मकथा है निज वृतांत, ध्यान रखेंगे, वृतांत यानी कि वर्णन, ठीक। फिर है स्वामी श्रद्धानंद। स्वामी श्रद्धानंद जी, इनकी आत्मकथा है कल्याण मार्ग का पथिक। कल्याण मार्ग का पथिक किसकी आत्मकथा है? स्वामी श्रद्धानंद जी की, ध्यान रखेंगे। इनके बाद है गणेश प्रसाद वर्णी। कौन? गणेश प्रसाद वर्णी। इनकी आत्मकथा है मेरी जीवन गाथा। मेरी जीवन गाथा कब आई? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। कौन सी? मेरी जीवन गाथा आत्मकथा किसकी है? गणेश प्रसाद वर्णी जी की। फिर है मूलचंद अग्रवाल जी। मूलचंद अग्रवाल जी, इनकी आत्मकथा है एक पत्रकार की आत्मकथा। एक पत्रकार की आत्मकथा कब आई दोस्तों? उन्नीस सौ चवालीस ईस्वी में। उन्नीस सौ चवालीस ईस्वी में, ध्यान रखेंगे किसकी है? मूलचंद अग्रवाल जी की आत्मकथा है एक पत्रकार की आत्मकथा, ठीक है। नोट है दोस्तों एक यहाँ पर ध्यान दें, गौर करना जरा। हिंदी की पहली, हिंदी की पहली महिला आत्मकथा, ध्यान से सुनना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हिंदी की पहली महिला आत्मकथा लेखिका हैं जानकी देवी बजाज। कौन है? जानकी देवी बजाज। नाम याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जानकी देवी बजाज, ठीक है। ध्यान दें, जानकी देवी बजाज ने, ठीक है, जानकी देवी बजाज कौन है? पहली महिला आत्मकथाकार हैं, ठीक है। इन्होंने सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, कब? सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में मेरी जीवन यात्रा, क्या नाम है? मेरी जीवन यात्रा, इस शीर्षक से अपनी आत्मकथा प्रकाशित करवाई। किस शीर्षक से? तो ध्यान रखें, मेरी जीवन यात्रा शीर्षक से, ठीक है। जानकी देवी बजाज ने सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में अपनी आत्मकथा प्रकाशित करवाई। इससे पहले भी हम पढ़ चुके हैं मेरी जीवन यात्रा, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन जी की। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, आप ऑप्शन को ध्यान से पढ़ेंगे और प्रश्न को भी, ठीक है, तब जाकर के अपना आंसर टिक करके आएंगे।
गौर करेंगे ममता कालिया, अगला बिंदु है, ध्यान दें, ममता कालिया, इनकी आत्मकथा है कितने शहरों में कितनी बार। कितने शहरों में कितनी बार, ये किसकी आत्मकथा है? ममता कालिया जी की। ठीक है, और अगर वहीं हम कविता की बात करें तो अज्ञेय की एक कविता है कितनी नावों में कितनी बार। ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या नाम है आत्मकथा का? कितने शहरों में कितनी बार, ममता कालिया की आत्मकथा है। सन 2012 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है। ठीक है, जिसे सीता पुरस्कार भी मिला है। सीता पुरस्कार भी मिला है किसे? ममता कालिया जी की आत्मकथा कितने शहरों में कितनी बार के लिए। ठीक है, कब आई? सन उन्नीस सॉरी सन 2012 में, बहुत ज्यादा पुरानी नहीं है, ध्यान रखें। गौर करेंगे दोस्तों, हिंदी की प्रमुख महिला आत्मकथा लेखिका कौन कौन है देखते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे प्रमुख महिला आत्मकथा लेखिकाओं को, ध्यान देना। सबसे पहले जानकी देवी बजाज, और ये कौन है? जानकी देवी बजाज पहली महिला आत्मकथाकार हैं। इनकी आत्मकथा है मेरी जीवन यात्रा। मेरी जीवन यात्रा कब आई? 1956 ईस्वी में। 1956 ईस्वी में, ध्यान रखेंगे दोस्तों। गौर करेंगे, अगली महिला कथाकार हैं आत्मकथाकार प्रतिभा अग्रवाल। प्रतिभा अग्रवाल जी की आत्मकथाएं हैं, ध्यान दें। दस्तक जिंदगी की, दस्तक जिंदगी की कब आई? 1990 ईस्वी में, भाग एक। ठीक है, फिर आई मोड़ जिंदगी का, मोड़ जिंदगी का, ये कब आई? छह वर्ष बाद, यानी उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में, भाग दो। ठीक है, तो इनकी आत्मकथाएं दो भागों में है। किसकी? प्रतिभा अग्रवाल जी की। पहली है दस्तक जिंदगी की, दस्तक जिंदगी की 1990 ईस्वी, भाग एक। फिर आई मोड़ जिंदगी का उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी, भाग दो। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे प्र, प्रतिभा अग्रवाल जी की आत्मकथाओं को। ठीक है, गौर करेंगे दोस्तों, अगली महिला कथाकार हैं आत्मकथाकार कुसुम अंसल। कुसुम अंसल, इनकी आत्मकथा है जो कहा नहीं गया, इंपॉर्टेंट है, जो कहा गया नहीं गया, यहाँ पर थोड़ा स्पेलिंग एरर है, ठीक है, जो कहा नहीं गया ये होना चाहिए। कब आई? उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में, जो कहा नहीं गया किसकी है? कुसुम अंसल जी की आत्मकथा है। फिर है कृष्णा अग्निहोत्री, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इनकी आत्मकथा भी, कृष्णा अग्निहोत्री, इनकी आत्मकथा है लगता नहीं है दिल मेरा, लगता नहीं है दिल मेरा, ये कब आई? उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ ईस्वी में। क्या नाम है? लगता नहीं है दिल मेरा। किसकी आत्मकथा है? कृष्णा अग्निहोत्री जी की आत्मकथा है। ठीक है, गौर करेंगे दोस्तों, अगली महिला कथाकार हैं कौन? पद्मा सचदेव। पद्मा सचदेव, इनकी आत्मकथा है बूंद बावड़ी। बूंद बावड़ी, ठीक है, याद रखें पद्मा सचदेव, इनकी आत्मकथा है बूंद बावड़ी। फिर है शीला झुनझुनवाला। शीला झुन झुनझुनवाला, इनकी आत्मकथा है कुछ कही कुछ अनकही। कुछ कही कुछ अनकही। कब आई? 2000 ईस्वी में। ठीक है, शीला शीला झुनझुनवाला, इनकी आत्मकथा कुछ कही कुछ अनकही कब आई? 2000 ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों। गौर करेंगे, अगली महिला कथाकार हैं कौन? मैत्रेयी पुष्पा। मैत्रेयी पुष्पा जी की आत्मकथाएं हैं, ध्यान दें। कस्तूरी कुंडल बसई इंपॉर्टेंट है। कस्तूरी कुंडल बसई किसकी है? मैत्रेयी पुष्पा जी की आत्मकथा है। कब आई? 2000 ईस्वी में। 2000 ईस्वी में इसका भाग एक आया। 2000 ईस्वी में भाग एक आया मैत्रेयी पुष्पा जी की आत्मकथा का। किस नाम से? कस्तूरी कुंडल बसे। ठीक, फिर है गुड़िया भीतर गुड़िया। गुड़िया भीतर गुड़िया, जो कि मैत्रेयी पुष्पा जी की आत्मकथा का दूसरा भाग है। कब आया ये? 2008 ईस्वी में। क्या नाम है? गुड़िया भीतर गुड़िया। तो ध्यान रखें, मैत्रेयी पुष्पा जी की आत्मकथा है कस्तूरी कुंडल बसे 2000 ईस्वी भाग एक। फिर है गुड़िया भीतर गुड़िया 2008 ईस्वी भाग दो। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। कस्तूरी कुंडल बसे तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गौर करेंगे दोस्तों, रमणिका ठाकुर गुप्ता। रमणिका ठाकुर गुप्ता, इनकी आत्मकथा है हादसे। क्या है? हादसे। कब आई? 2005 ईस्वी में। किसकी? रमणिका ठाकुर गुप्ता जी की आत्मकथा हादसे, ठीक है, 2005 ईस्वी। फिर आई मन्नू भंडारी जी की आत्मकथा, इंपॉर्टेंट है मन्नू भंडारी जी की आत्मकथा कल यह भी। कल यह भी कब आई? 2007 ईस्वी में। ठीक है, याद रखें मन्नू भंडारी जी की आत्मकथा है कल यह भी, कब आई? 2007 ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगली महिला आत्मकथाकार हैं प्रभा खेतान जी। प्रभा खेतान, इनकी आत्मकथा है, इंपॉर्टेंट है, अन्या से अनन्या। अन्या से अनन्या। कब आई? 2007 ईस्वी में। ठीक है, तो प्रभा खेतान जी की आत्मकथा है अन्या से अनन्या, 2007 में आई हुई आत्मकथा है। फिर है दोस्तों चंद्र किरण सौ नरेक्षा। क्या नाम है? चंद्र किरण सौ नरेक्षा। इनकी आत्मकथा है पिंजरे की मैना। पिंजरे की मैना कब आई? 2008 ईस्वी में। ठीक है, तो चंद्र किरण सौ नरेक्षा जी की आत्मकथा है पिंजरे की मैना, 2008 ईस्वी। ठीक है, ध्यान रखेंगे, गौर करेंगे दोस्तों। अगली महिला आत्मकथाकार हैं अनीता राकेश। अनीता राकेश, इनकी आत्मकथा है संतरे और संतरे। संतरे और संतरे। ठीक है, किसकी आत्मकथा है? अनीता राकेश जी की। फिर है ममता कालिया। ममता कालिया, इनकी आत्मकथा है कितने शहरों में कितनी बार। कितने शहरों में कितनी बार। 2011 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है कितने शहरों में कितनी बार, जिसे सती पुरस्कार भी मिला है। ठीक है, किसकी आत्मकथा है? ममता कालिया जी की। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ध्यान रखें दोस्तों, ममता कालिया की आत्मकथा कितने शहरों में कितनी बार, जिसे कौन सा पुरस्कार मिला है? सीता पुरस्कार। कब आई? 2011 ईस्वी में। ध्यान रखेंगे, गौर करेंगे दोस्तों। अगली महिला आत्मकथाकार हैं चंद्रकांता। चंद्रकांता जी की आत्मकथा है हाशिए की इबारतें। हाशिए की इबारतें 2012 में आई हुई आत्मकथा है चंद्रकांता जी की आत्मकथा हाशिए की इबारतें। फिर है मन्नू भंडारी जी की आत्मकथा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक कहानी यह भी। एक कहानी यह भी किसकी आत्मकथा है? मन्नू भंडारी जी की। ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब हम पढ़ेंगे सन 1950 ईस्वी के बाद हिंदी के प्र, हिंदी की प्रमुख आत्मकथाएं। ठीक है, तो इससे पहले हमने 1950 तक की पढ़ी थी, अब हम पढ़ेंगे सन 1950 ईस्वी के बाद की हिंदी की प्रमुख आत्मकथाएं। तो ध्यान दें, सबसे पहले हैं अजीत प्रसाद जैन। अजीत प्रसाद जैन, इनकी आत्मकथा है अज्ञात जीवन। 1951 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है अज्ञात जीवन और आत्मकथाकार हैं अजीत प्रसाद जैन। अगले आत्मकथाकार हैं अलगू राय शास्त्री। अलगू राय शास्त्री जी की आत्मकथा है मेरा जीवन। 1951 ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है मेरा जीवन। किसकी है? अलगू राय शास्त्री जी की। फिर है यशपाल। यशपाल जी की आत्मकथा है सिंहावलोकन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिंहावलोकन किसकी है? यशपाल जी की, जो कि तीन भागों में है। कितने भागों में? तीन भागों में। कब कब आए? तो ध्यान रखना, एक भाग आया 1951 में, दूसरा भाग आया 1952 में और तीसरा भाग आया 1955 में। तो ध्यान रखें, इक्यावन, बावन, फिर पचपन, ठीक है, तीन भाग आए सिंहावलोकन के। किसकी है आत्मकथा? यशपाल जी की। गौर करना दोस्तों, अगले आत्मकथाकार हैं कौन? सत्यदेव परिव्राजक। सत्यदेव परिव्राजक, इनकी आत्मकथा है स्वतंत्रता की खोज में। स्वतंत्रता की खोज में कब आई? 1951 ईस्वी में। सत्यदेव परिव्राजक की आत्मकथा स्वतंत्रता की खोज में 1951 ईस्वी। फिर है शांति प्रिय द्विवेदी जी, इनकी आत्मकथा है परिव्राजक की प्रजा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इतनी ज्यादा पूछी जाती है ये, तो ध्यान से सुने। शांति प्रिय द्विवेदी जी की आत्मकथा है परिव्राजक की प्रजा, कब आई? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, ध्यान रखें। अगले आत्मकथाकार हैं देवेंद्र सत्यार्थी, ध्यान से सुनना, इनकी आत्मकथा है चांद सूरज के वीरन, चांद सूरज के वीरान, ठीक है, कब आई? ये आई उन्नीस सौ बावन में। दो भागों में है, पहला भाग आया उन्नीस सौ बावन में, दूसरा भाग आया उन्नीस सौ पिचासी में। और किस नाम से आया दूसरा भाग? नील यक्षिणी, नील यक्षिणी, ठीक है, एक बार फिर से सुने, ध्यान दें। देवेंद्र सत्यार्थी जी की आत्मकथा दो भागों में है। पहला भाग आया चांद सूरज के वीरन, ये कब आई? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, ठीक है, पहला भाग। दूसरा भाग है नील यक्षिणी, ये आया उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों, गौर करेंगे। अगले आत्मकथाकार हैं गंगा प्रसाद उपाध्याय, इनकी आत्मकथा है जीवन चक्र, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है जीवन चक्र। किसकी है? गंगा प्रसाद उपाध्याय जी की। फिर है दोस्तों आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी, इनकी आत्मकथा है यादों की परछाइयां, यादों की परछाइयां, जो कि उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में आई, ठीक है। फिर है मेरी आत्म कहानी, इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज्यादा। मेरी आत्म कहानी पूछी जाती है किसकी आत्मकथा है, तो चतुरसेन शास्त्री जी की आत्मकथा है। कितनी, कब आई? ये आई उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। एक बार फिर से सुने, आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी की आत्मकथा दो भागों में है, जिसका पहला भाग यादों की परछाइयां कब आया? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। फिर दूसरा भाग मेरी आत्मकहानी, यह कब आया? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों।
गौर करेंगे, अगले आत्मकथाकार हैं सेठ गोविंद दास। कौन है? सेठ गोविंद दास। इनकी आत्मकथा है आत्मनिरीक्षण। कौन सी? आत्मनिरीक्षण। कब आई? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। ध्यान रखें, सेठ गोविंद दास जी की आत्मकथा है आत्मनिरीक्षण, ये भी इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। कब आई? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। ध्यान रखेंगे, ध्यान देना दोस्तों। अगले आत्मकथाकार हैं कौन? देवराज उपाध्याय। देवराज उपाध्याय, इनकी आत्मकथा है बचपन के दो दिन। बचपन के दो दिन, ठीक है, जो कि जिसका पहला भाग उन्नीस सौ अट्ठावन में आया। तो देवराज उपाध्याय की आत्मकथा दो भागों में है। पहला भाग है बचपन के दो दिन, ये कब आया? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। फिर दूसरा भाग ये कब आया? यौवन के द्वार पर। यौवन के द्वार पर उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी, ठीक है। एक बार फिर से सुने, देवराज उपाध्याय जी, देवराज उपाध्याय, इनकी आत्मकथा दो भागों में है। पहला भाग आया उन्नीस सौ अट्ठावन में बचपन के दो दिन नाम से। किस नाम से? बचपन के दो दिन। फिर दूसरा भाग आया उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में, किस नाम से? योग, यौवन के द्वार पर। यौवन के द्वार पर। किसकी आत्मकथा है ये? देवराज उपाध्याय जी की। गौर करें, अगली, अगले आत्मकथाकार हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, इनकी आत्मकथा है मेरी अपनी कथा। मेरी अपनी कथा कब आई? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में आई हुई पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी की आत्मकथा है मेरी अपनी कथा। फिर है पांडे बेचैन शर्मा उग्र। पांडे बेचैन शर्मा उग्र जी की आत्मकथा है अपनी खबर। कब आई अपनी खबर आत्मकथा? उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। पांडे बेचैन शर्मा जी उग्र जी की आत्मकथा कौन सी है? अपनी खबर। कब आई? उन्नीस सौ साठ ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों, गौर करेंगे दोस्तों। अगले आत्मकथाकार हैं संत राम बीए। संत राम बीए जी की आत्मकथा है मेरे जीवन के अनुभव। मेरे जीवन के अनुभव कब आई? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है संत राम बीए जी की आत्मकथा मेरे जीवन के अनुभव। फिर है दोस्तों भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र माधव। कौन है? भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र माधव। इनकी आत्मकथा है जीवन के चार अध्याय। जीवन के चार अध्याय कब आई? उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में आई हुई आत्मकथा है जीवन के चार अध्याय। किसकी आत्मकथा है? भुवनेश्वर प्रसाद मिश्र माधव जी की।
अगले कथाकार हैं, आत्मकथाकार हरिवंश राय बच्चन जी, ठीक है। इनकी एक कविता है बहुत ही प्रसिद्ध, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बेहतरीन कविता है दोस्तों, पढ़कर देखें, ठीक। हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथाएं ध्यान से सुनना, इनके चार भागों में है, इनकी आत्मकथा चार भागों में है। पहला भाग उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आया, किस नाम से? क्या भूलूं क्या याद करूं, क्या भूलूं क्या याद करूं, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। फिर दूसरा भाग आया, कब आया? नी, ये आया उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में, किस नाम से? नीड का निर्माण फिर, नीड का, नीड मीन्स घोंसला, नीड का निर्माण फिर, ठीक है, ये दूसरा भाग है इनकी आत्मकथा का। फिर है इनका तीसरा भाग, कब आया? उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, किस नाम से? बसेरे से दूर, बसेरे से दूर नाम से तीसरा भाग आया उन्नीस सौ अठहत्तर में, किसका? हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथा का, ठीक है, बसेरे से दूर। फिर है दोस्तों चौथा भाग, चौथा भाग आया उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में, किस नाम से? दस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक, ये चौथा भाग है। कब आया? उन्नीस सौ पिचासी में। किसकी आत्मकथा है? हरिवंश राय बच्चन जी की। एक बार फिर से सुने, हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथाएं क्रम में लगाने के लिए आती हैं दोस्तों, ये प्रश्न क्रम में बहुत पूछा जाता है, तो ध्यान से सुनना। क्या भूलूं क्या याद करूं, सबसे पहले आई, पहला भाग आया उन्नीस सौ उनहत्तर में, फिर दूसरा भाग आया उन्नीस सौ सत्तर में नीड का निर्माण फिर नाम से, फिर है तीसरा भाग उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में बसेरे से दूर नाम से, फिर है चौथा भाग उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में किस नाम से? दस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक नाम से। तो ध्यान रखेंगे हरिवंश राय बच्चन जी की आत्मकथाओं को। तो दोस्तों हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।